जिह्वा मणिशंकर अय्यर की है, विचार गांधी परिवार के। जो अलायंस का आत्मा है उसे आत्मकथा के रूप में मणिशंकर अय्यर ने रखा है। अब देखिए, परिवारवाद को लेकर पीवी नरसिम्हा राव जो Congress के ही प्रधानमंत्री रहे, उनके लिए जिस प्रकार के शब्दों का प्रयोग किया गया है, यह स्पष्ट रूप से दिखाता है कि गांधी परिवार के प्रवक्ता, गांधी परिवार से बाहर कोई और व्यक्ति देश का प्रधानमंत्री बन जाए, चाहे वो कांग्रेसी ही क्यों ना हो, इस विषय को सह नहीं सकते, कदाचित सह नहीं सकते हैं। और मैं याद दिला दूं, पीवी नरसिम्हा राव जी वो व्यक्ति थे जो थे Congress के मगर गांधी परिवार के नहीं थे, और गांधी परिवार से बाहर Congress के वो प्रथम व्यक्ति थे जिन्होंने पांच वर्ष के कालखंड को बतौर प्रधानमंत्री पहली बार पूरा किया बगैर गांधी परिवार के होते हुए। यह गांधी परिवार कभी सह नहीं सकती थी, इसलिए मणिशंकर अय्यर द्वारा बुलवाया गया कि पीवी नरसिम्हा राव ये तो भारतीय जनता पार्टी के, ये तो Congress के ही नहीं। आप समझिए, जब Sonia Gandhi जी ने पीवी नरसिम्हा राव के मृत शरीर को Congress के मुख्यालय के अंदर आने से इनकार किया था, उसके पीछे के भाव को आज अनेकों वर्षों बाद मणिशंकर अय्यर जी ने जस का तस किताब और अपने आत्मकथा और उसके बाद अपने प्रेस वार्ता में प्रेजेंट किया है, उसे रखा है। आश्चर्य लगता है कि वही मणिशंकर अय्यर है जो परिवारवाद में इतने अंधे हैं कि जब Rahul Gandhi जी की ताजपोशी हो रही थी और मीडिया बंधु आप सबने जाके उनसे पूछा था कि ये तो परिवारवाद है, इलेक्शन नहीं होगा क्या, तो उन्होंने कहा था अरे जब शाहजहां के बाद औरंगजेब बन गया था तो कौन सा इलेक्शन हुआ था, औरंगजेब तो आराम से बन गए थे, तो अब Rahul Gandhi बन गए तो कौन सी बड़ी बात है।